आजकल जरतर समस्या लीवर के उपर बहुत जाता है लीवर कमजोर हो जाता है, लीवर फेटी हो जाता है, लीवर खराब हो जाता है, नए जाने कितने तरे की समस्या है सबसे बड़ी बात है आजकल बच्चों को भी ये प्रॉबलम होने लग गई है जरासा फैट बड़ा हुआ नहीं कि लिवर के उपर प्रोब्लम आ जाती है जरासा आपने चटपटा खा लिया जैसे मैं रेसेपी में आपको बताती हूँ कि तीखा चटपटा जो है खाने से लिवर के उपर बहुँच जाता है अगर ऐसा आपको लगता है कि भारबां टकार आ रही है या फिर पेट फूल जाता है या फिर कुछ भी प्रोब्लम है उसके लिए ऐसी सटिक जानकारी लेकर क्याई जो आपको एक बर में आपको पिल्कुल रिजल्ट देगा आप सभी को पता है जो मैं आपको रैसे भी बता यह जो चीजे में बताती हूं आपको घरेलू जो नुक्से होते हैं यह बहुत जादा फाइदे मंद होते हैं कोई देखी दिखाए सुनी सुनाई मैं आपके साथ बातों के साथ शेयर नहीं करती हूं नमस्ते दोस्तों कैसे हैं आप सब आप आई मेंनों को पता किचन में आप सबीका खुब-खुब स्वागत है जैसे मने कहा कि आज में लिवर प्र बात कर रहे हूं लिवर हमारा बहुत ही ज्यादा जूक होता है कैसे जैसे रुई होती है इतना ज्यादा नाजूक होता है यह नाचुक जब आप चटपटा खाते है यह धांज की जीब को तो ब हिन्त है और तर्वार noon जो हमारे पेट को जो सुरक्षित हमें के लिख अपनी और सबुजों हर सब्ची में आ लाएं हम आप दो है और धनिया保़ मेरी निता दे बने के रूप में प्रयोग कर सके और यह हमारे जो लीवर है उसको यह जा करके अच्छा एकदम मजबूत बना सके जितनी भी प्रॉबलम होती है लीवर की उसका सभी का एक ही उपाय वह धनिया हाँ जी हरा धनिया की यह जो पतियां है बहुत कारगार होती है इसे कैसे लेना होता है इस टाइम पर लेना होता है कि तनी मात्रा में लेना होता है और कैसे कैसे खाना चीए यह सारी बाते आज में अपके साथ करोगी कोई भी मैं आपके साथ वीडियोव करते हूँ उसकी बिल्कुल डिटेल तक आपके वंबाते बताती हूं एक बात शूट ना जाए जो ने थोड़ा सा तोड़ लिया, डंठल साईथ, मैंने इसे तोड़ा है, और तोड़ करके, जो थोड़ा भुद खराब इससा है उसे आप निकाल दे, इसे पानी में, अच्छे से एक गिलास पानी मैंने ले लिया, इसे अच्छे से हम इसे धोलेंगे, और इसमें जो मिट्टी दो तिन पानी से आप इसे अच्छे से धो लें ताकि इसमें से मिट्टे अच्छे से निकल जाए ध्यान रखेगा डंठल इसमें रहना बहुत जरूरी है जब आप इसे तोड रहे हैं एक हम प्राइक में लेंगे कोई भी मोटे तले का बरतन ले ले और उसमें हम डालेंगे एक किलास करीब पानी एक कप के करीब भी आप इसमें पानी ले सकते हैं कम जादा हो जाए कोई भी दिक्कत नहीं है पानी जब गरम हो जाए जैसे उसमें उबाल आने लगे तब इसमें हम डालेंगी ये पतिया अब धनिया की पति की बात आती है धनिया की पत्ती हमारे मुख के जितने रोग होते हैं यानि के जितने माउथ के रोग होते हैं दातों के जितने रोग होते हैं उसमें सबसे बढ़िया ये कारगार है बाथरूम की जितनी समस्या होती है उसमें ये बहुत अच्छा रहती है अपच की जितनी प्रॉब्लम होती यह उसके अंबर यह बहुत बढ़िया रहता है, डाइजेशन पावर अगर आपका गड़बड़ा आट है, तो इसमें बहुत जारा अची रहती है, क्योंकि सबकाम लीवर ही तो करता है, जब लीवर आपका खराब हो जाता है, तो वो आपके मुह से बदबू देना सुरू कर सिरफ मने पती नहीं लिए, डंठल सहीत हम इसमें डाल रहे हैं, मोटी मोटी डंठल हो, कोई काली पिली से उसे आप अठा दे, बाके डंठल तही इसे लीजेगा, क्योंकि डंठल में बहुत जादा प्रोटीन होता है, और इसे हम 6-7 मिंट या 7-8 मिंट तक इसे हम अच्छ पानी जला जाता है, या फिर उसे जो है लीवर अगर खराब होता है, तो उससे ही सारी प्रोब्लम जो है, शुरुआत हो जाती है, लीवर रूई जितना सॉफ्ट होता है, जब आप किसी भी स्पाइस चीज को खाते है, आपकी जीप को तो वो टेस्टी रखता है, लेकिन पेट में जब जाता है, लीवर बहुत सकुचा जाता है, ऐसे से वो डरने लग जाता है, कि मुझे स्पाइसी आगया, जख्खम हो जाते हैं, जख्खम की वज़े से, और उसमें फिर जो है बहुत उसको घा हो जाते हैं, जिसे कहते हैं, उस रूप में जाते हैं, फिर उसक जब यह लीवर को आप जैसे पहले कहते थे ना बिल्कुल सिंपल खाना चाहिए आजकल भी गाओं में जो हमारी किसान भाई है जो हमारे रिस्तेदार रहते हैं गाओं में आप देखेंगे उनके यहां पर स्वाइसी तरह खाना नहीं होता है सामको राबडी बनाते हैं अभी दिमी दिमी आज पर पकाया और उसे दूद के साथ घी के साथ गाते हैं तो आपको समझ में आ रहा है कि पहले हमारे जो बड़े बुज़रुक्ते वह यही चीज कहने को हमें कहते थे और यही चीज जो है हम नहीं खाते हैं सुबै उटके भी हम करमा-गरम पराटा काते हैं किसान भाई या फिर गाउं में वह सुबें चाच चाच के साहत्य सोब शूप के रूप में in the the chat वह उनका सूप जाता है सूप के रूप में उसे पी लेते हैं बहुत बड़िया छोचड़ी होते हैं जो है कई लोग चाच के साथ कहते हैं या फिर उसे तड़का लगाकर खा लेते हैं तो ऐसे जो है वो यूजब लेते हैं अब देखें यहां पर मुझे साथ से आठ मिंट हो गया अच्छे से पक चुका है जैसे इसका पानी आधा उबल चुका एक दम और हम गैस की फ्लेम को ह बढ़े तक सभी ले सकते हैं मैंने उबाला क्यों है अब इसे आप कच्छा पीश करके भी ले सकते थे लेकिन आचकल कितना केमिकल है इसलिए थोड़ा सा उबाल करके लेना बहुत जरूरी है कईयों को कच्छे का फ्लेवर भी अच्छा नहीं लगता है अब इसे हम चलने क रूप में आ चुकी है कई चीज हम घर में अगर कर लेते दवाईयों के सासा तो वह बहुत ज्यादा बैनिफीसल होता है इसे खाली पेट भी आप ले सकते हैं नास्ता करने से अधिगंटा पहले ले सकते नास्ता करने के बाद इसे ले सकते लेकिन ध्यान टेकिया शिप श आपके बहुत सारे कमेंट्स देना कि मिनुजी आप में लीवर के बारे में बताईगी काफी सारे जब कमेंट्स एक ही जीज के उपर आते हैं तो मैं उसी के उपर आप लोगों साथ वीडियो चेयर करती हो और मैं बगर ताम जहां के इजी रेसे भी बताती हूं तो बगर मुझे रिलेक्स मिली दी अब लोगे कमेंट्स आ रहे तो तो मेरे पासे हैं मैंने आपको दे दी और ये कोई देखी सुनाई या फिर कहीं से पढ़ी पुड़ाई देखी दुखाई चीज नहीं है यह मेरे उपर अजमाई हूई चीज है हमारे संतमात्म हों के मारे बड़ और आप लोग मुझे प्रोसाहन भी देते हैं प्लीज एक लाई दे करके मुझे प्रोसाहन करे यह मैं आप लोग के लिए ऐसे ही और काफी सारी रेमेडी खेर की आती रहूँ और मुझे आप लोग के लिए किस चीज के उपर वीडियो बनानेगा यह भी आप मुझे ज़र सब्सक्राइब के साथ तब तो कप लोग देख तरी हमने कुटा की चन थेंक यू